हेलो दोस्तों, नमस्कार। UPCATET की तैयारी के क्रम में जो UPCATET 2023 का एग्ज़ाम जो होगा मई में, उसके क्रम में जो history of Agriculture है उससे संबंधित जो महत्वपूर्ण तिथियों पे जो महत्वपूर्ण घटनाएँ घटित हैं उससे संबंधित ये मेरा वीडियो है। और ऐसे ही बहुत सारे वीडियो आपको आगे भी मिलेंगे ताकि आप UPCATET की तैयारी बहुत ही अच्छी तरह से कर पाएँ। आप मेरा चैनल देखते रहिए और आपको पूरी UPCATET की तैयारी 30 मई तक सारा सिलेबस आपको उपलब्ध कराया जाएगा। तो इसमें सबसे पहले जो है दस हज़ार बीसी डोमेस्टिकेशन ऑफ डॉग हो जाएगा। Domestication of dog for hunting in Iran and Israel. सतासी सौ बीसी में क्या हुआ? डोमेस्टिकेशन ऑफ सीप। उसके बाद है सतहत्तर सौ बीसी में डोमेस्टिकेशन ऑफ गॉट, सतहत्तर सौ बीसी में डोमेस्टिकेशन ऑफ गॉट। पचहत्तर सौ बीसी में cultivation of crops wheat and barley. उसके बाद है छः हज़ार बीसी में domestication of cattles and pigs. और चवालीस सौ बीसी में cultivation of maize and cultivation of maize, चवालीस सौ बीसी में मेज की खेती स्टार्ट। चार हज़ार बीसी में क्या स्टार्ट हुआ है? कल्टीवेशन ऑफ राइस जो हुआ चार हज़ार बिफोर ईसा पूर्व। Three thousand five hundred BC में क्या हुआ? Cultivation of potato. Three thousand four hundred BC wheel was invented, जो पहिए का आविष्कार हुआ वो चौंतीस सौ बीसी में हुआ। थ्री थाउजेंड बीसी में क्या हुआ? Bronze was used as a make tools, जो तांबा था, ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज सॉरी कांसा जो था उसका इस्तेमाल हुआ। Plough was invented, irrigated farming was started. कब? उनतीस सौ बीसी में प्लाऊ का आविष्कार हुआ और इरिगेटेड फार्मिंग स्टार्ट हुई। सत्ताईस सौ बीसी में, सत्ताईस सौ बीसी में डोमेस्टिकेशन ऑफ सिल्क वॉर्म जो चाइना में हुआ, रेशम कीट का पालन। तेईस सौ बीसी में कल्टीवेशन ऑफ चिकपी, सरसों एंड कॉटन, जो चिकपी और सरसों और कॉटन की खेती स्टार्ट हुई तेईस सौ बीसी में। बाईस सौ बीसी में domestication of fowl, buffalo and elephant, जो मुर्गी पालन है, बुफेलो पालन जो है और हाथी को पालना शुरू हुआ। अठारह सौ बीसी में कल्टीवेशन ऑफ फिंगर मिलेट जो होता है जिसे रागी कहते हैं उसको स्टार्ट किया गया। सत्रह सौ पच्चीस बीसी में कल्टीवेशन ऑफ सोरघम, ज्वार की खेती शुरू हुई। पंद्रह सौ बीसी में cultivation of sugar cane and irrigation through was started. चौदह सौ बीसी में use of iron in Middle East, Middle East में आयरन का यूज हुआ। पंद्रह सौ century cultivation of sweet orange, wild brinjal and pomegranate.
सिक्सटीन सेंचुरी में क्या हुआ है? सिक्सटीन सेंचुरी में introduction of several crops in in India by Portuguese, they are potato, sweet potato, arrowroot, cassava है, tomato, chillies, pumpkin, papaya, pineapple, guava, custard apple, groundnut, cashew nut and tobacco, American cotton and rubber. इतनी फसलें जो थीं वो हमारी सोलहवीं सेंचुरी में कहाँ से इंट्रोडक्शन हुआ इनका? पुर्तगाल से, पुर्तगीज। ये फसलें सारी पुर्तगाल से आई हैं सिक्सटीन सेंचुरी में। 1845 में क्या हुआ है? 1845 एडी में occurrence of Irish famine due to the late blight of potato, Phytophthora infestans जो था उसके कारण 1845 में आयरिश फैमाइन जो आयरलैंड में हुआ था वो हुआ था। 1871 में joint department of revenue agriculture and commerce was established India में, जॉइंट कमीशन। 1874 occurrence of severe famine in Bihar, occurrence of severe famine in Bihar. 1875 में हुआ Indian meteorological department was established at the Pune Maharashtra. Indian meteorological department कब हुआ? पुणे में हुआ, महाराष्ट्र में। इसकी कब हुई स्थापना? 1875 में। 1876 में famine in Madras and Bombay presidency में फैमाइन आया था, जो काल पड़ा था। 1880 में क्या हुआ है? 1880 में फैमाइन कमीशन वाज अपॉइंटेड। 1880 में फैमाइन कमीशन की जो गठन हुआ था। 1882 में veterinary college established at Lahore, now in जो पाकिस्तान में है अब। 1906 में, 1906 में क्या हुआ? Establishment forest research institute F R I A जो था देहरादून में है, उसकी स्थापना हुई। 1901 से 1905 के बीच पांच Agriculture college, five agriculture college की स्थापना हुई कहाँ? पुणे, कानपुर 2, शैबुर 3, लायलपुर 4 और कोयम्बटूर 5। प्रथम 5 कॉलेज Agriculture के। 1905 में क्या हुआ? Establishment of imperial agriculture institute I A R I, जो बाद में इंपीरियल जो शब्द था इसको बाद में इंपीरियल को इंडियन में रिप्लेस कर दिया गया, इंडियन से। सीवियर एंड पूसा बिहार, कहाँ पे हुई इसकी स्थापना? पूसा बिहार में। लेकिन but after the severe earthquake, लेकिन सीवियर अर्थक्वेक यानी बहुत ही भयंकर भूकंप आया कब? और बाढ़ 1934 में बिहार में। Then it was shifted to New Delhi in 1936। 1936 में इसको बिहार से दिल्ली शिफ्ट कर दिया गया।
1920 में क्या हुआ, एफ गुड़गांव प्रोजेक्ट जो था वो by F L N F L Brenne द्वारा स्टार्ट किया। 1921 में Shri Niketan project by Rabindranath Tagore द्वारा स्टार्ट किया गया। 1921 में Marthandam project by Spencer Hatch और 1921 में ही Sevagram project by Mahatma Gandhi, Sevagram project भी स्टार्ट किया गया। 1921 में इंडियन सेंट्रल कॉटन कमेटी का गठन हुआ, इंडियन सेंट्रल कॉटन कमेटी। 1926 में appointment of royal commission on agriculture headed by Lord Linlithgow, कब अपॉइंट हुआ? 1926 में। और 1928 में इसने अपनी रिपोर्ट पेश करी थी। 1928 में royal commission on agriculture submitted its report. 1940 में क्या हुआ, मंथली मैगजीन जो थी Indian farming was started by the Imperial Council of Agriculture Research New Delhi. ये जो मैगजीन थी ये स्टार्टेड हुई, published monthly magazine Indian farming जो थी was started by Imperial Council of Agriculture Research I C A R, I C A R, जिसको इंपीरियल को यहाँ पे भी इंडियन में बाद में रिप्लेस कर दिया गया देश आज़ाद होने के बाद। 1942 में grow more food campaign start हुआ और ये फेल हो गया था। 1947 में इसको फिर से स्टार्ट किया गया जब हमारा देश आज़ाद हो गया। 1945 की अगर बात करें तो central sugar cane committee, Indian central coconut committee and Indian central cocoa tobacco committee, Indian central tobacco committee और इंडियन सेंट्रल कोकोनट कमेटी और Indian central sugar cane committee, तीन कमेटियां जो गठित हुई 1945 में। उसके बाद आते हैं 1946 में directorate of plant protection quarantine and storage Faridabad Haryana में इसकी स्थापना हुई। Directorate of plant protection quarantine and storage Faridabad में हरियाणा में स्टार्ट हुई। 1947 में क्या हुआ, Indian central oil seed committee का गठन हुआ। जनवरी 1948 में GATT, GATT general agreement on tariff and trade, जो बाद में डब्ल्यू टी ओ नाम से जाना गया, ये इसका गठन जनवरी 1948 में हुआ। बाद में इसी को डब्ल्यू टी ओ का, इसी ने डब्ल्यू टी ओ का रूप ले लिया। 1948 में जो इटावा पायलट प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ अल्बर्ट मेयर द्वारा 1948 में। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को क्या हुआ, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को community development programme was launch, जिसे C D P, C D P कहते हैं, वो उन्नीस, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को स्टार्ट हुआ। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को क्या हुआ, national extension service N E S की स्टार्ट किया गया 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को।
उन्नीस सौ छप्पन की बात करें, उन्नीस सौ छप्पन जो है project for intensification of regional research on cotton oil seed millets, इसको शॉर्ट में कहते हैं प्रिकॉम। प्रिकॉम ये कब हुआ स्टार्ट? उन्नीस सौ छप्पन में। Project for intensification of regional research on cotton and oil seed millet. उन्नीस सौ सत्तावन में all India coordinated maize improvement project start हुआ। कब हुआ? ए आई सी आर पी बोलते हैं, A I C R P on maize. कब हुआ? उन्नीस सौ सत्तावन में स्टार्ट हुआ था ये। इसके बाद उन्नीस सौ अट्ठावन में status of deemed university accorded to I A R I under U G C act nineteen fifty six. U G C act nineteen fifty six के तहत जो हमारा I A R I Indian agriculture research institute है, इसको उन्नीस सौ अट्ठावन में डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया। अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन में national agriculture cooperative marketing federation NAFED की स्थापना हुई। दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन, जिसे three tier system on the, on the the recommendation of Balwant Rai Mehta inaugurated by Jawaharlal Nehru on second October nineteen fifty nine in Nagpur district, Nagaur district of Rajasthan. Nagaur district में सेकेंड अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को जवाहरलाल नेहरू द्वारा शुरू किया गया था। पहला नागौर डिस्ट्रिक्ट था देश का, जिसे दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को हमारे यहाँ पंचायती राज की शुरुआत हुई राजस्थान के नागौर जिले में। उन्नीस सौ साठ में फर्स्ट Agriculture यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई, G B Pant agriculture university technology at Pantnagar on pattern of land grant system of U S A, जो उस समय Uttar Pradesh में थी और वर्तमान ये उत्तराखंड में स्थित है। उन्नीस सौ इकसठ साठ इकसठ में इंटेंसिव Agriculture डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम, जिसे आई ए डी पी नाम से जाना जाता है, स्टार्ट हुआ उन्नीस सौ साठ इकसठ में। उन्नीस सौ तिरसठ में नेशनल सीड कॉरपोरेशन की स्थापना, एन एस सी की स्थापना उन्नीस सौ तिरसठ में। उन्नीस सौ चौंसठ में intensive cattle development project I C D P ये स्टार्ट हुआ उन्नीस सौ चौंसठ में। उन्नीस सौ पैंसठ की बात करेंगे अगर तो उन्नीस सौ पैंसठ में national demonstration programme, national demonstration programme, Nilokheri project by Shri S K Dey, first D G of Y और vice president of I C R doctor B P Pal भी इसी समय बने उन्नीस सौ पैंसठ में। ए आई सी आर पी पर स्टार्टेड वर, वर यहाँ पे हुआ were, were started on the other crops as well as in other areas of research. पहले मेज पे हुआ था उन्नीस सौ अट्ठावन में, लेकिन उन्नीस सौ पैंसठ में अदर क्रॉप पे भी all India coordinated research project start हो गया अन्य क्रॉपों में और अन्य एरिया में।
उन्नीस सौ छियासठ, नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में क्या हुआ? Initiated high yielding variety, high yielding variety H by B programme कब हुआ? नाइनटीन सिक्सटी सिक्स, बहुत पूछा जाता है। नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में ही establishment of directorate of extension की स्थापना भी नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में ही। नाइनटीन सिक्सटी सिक्स, नाइनटीन सिक्सटी सेवन इसको क्या है regarded as the green revolution year. Green revolution पूछा जाता है कौन से साल हुआ, तो ये उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ इसका बहुत पूछा जाता है। उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में farmers training and education centre F T E C की स्थापना हुई, कब? उन्नीस सौ सड़सठ और अड़सठ में। उन्नीस सौ उनहत्तर में सेकेंड इरिगेशन कमीशन लाया गया और उन्नीस सौ सत्तर में national commission on agriculture start किया गया, नेशनल कमीशन ऑन Agriculture. उन्नीस सौ इकहत्तर की अगर हम बात करें तो mini kit programme, all India coordinated research project for dryland agriculture, small farmer development agency की स्थापना S F D A, marginal farmers and agricultural labourer project, ये भी चारों प्रोग्राम ये उन्नीस सौ इकहत्तर में स्टार्ट हुए। उन्नीस सौ तिहत्तर की अगर बात करें तो इसमें creation of department of agriculture research and education in ministry of agriculture, started agriculture research service A R S की स्टार्टेड कब हुई? उन्नीस सौ तिहत्तर में। Establishment of agriculture scientist recruitment board A S R B based on recommendation of the Gadkar report. Best नहीं होगा जी, होगा बेस्ड। बेस्ड ऑन किस पर आधारित था? Recommendation of G Gadkar report पे आधारित पे ए एस आर बी की स्थापना की गई। टाइगर प्रोजेक्ट भी नाइनटीन सेवेंटी थ्री में आया और started mini kit trials programme भी जो स्टार्ट हुआ वो भी mini kit programme trial programme वो भी उन्नीस सौ तिहत्तर में स्टार्ट हुआ। उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में ड्रॉट प्रोन एरिया प्रोग्राम बहुत पूछा जाता है, डी पी ए पी कब हुआ? उन्नीस सौ तिहत्तर और चौहत्तर में। उन्नीस सौ चौहत्तर की बात करें तो उन्नीस सौ चौहत्तर में training and visit system formulated by Daniel Weiner and Wachsler of Israel, T and B programme बोलते हैं इसको, T and B programme, T and B system first started in canal area of Rajasthan and Chambal area in the Madhya Pradesh. Training and visit system. nineteen seventy four command area developed authority C A D A कब स्टार्ट हुआ? नाइनटीन सेवेंटी फोर। नाइनटीन सेवेंटी फोर में मिनिमम नीड्स प्रोग्राम भी स्टार्ट हुआ, न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम। उन्नीस सौ चौहत्तर में कृषि विज्ञान केंद्र जो के वी के है, जो मोहन सिंह मेहता कमेटी के रिकमेंडेशन पर फर्स्ट एड पांडिचेरी में पहला कृषि विज्ञान केंद्र तमिलनाडु Agriculture यूनिवर्सिटी कोयम्बटूर के अंडर में क्या पांडिचेरी में पहला कृषि विज्ञान केंद्र उन्नीस सौ चौहत्तर में खोला गया। उन्नीस सौ पचहत्तर में स्टार्टेड ट्वेंटी पॉइंट प्रोग्राम, बीस सूत्रीय कार्यक्रम उन्नीस सौ पचहत्तर में स्टार्ट किया गया। उन्नीस सौ छिहत्तर की अगर बात करें तो national rural employment programme N R E P National Academy of Agriculture Research and Management NAARM Hyderabad की स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में। Ashok Mehta committee proposed two tier two two tier Panchayati Raj system. और उन्नीस सौ सतहत्तर अठारह के बाद desire development desert development programme D D P desert रेगिस्तान के लिए जो था। अप्रैल उन्नीस सौ अठहत्तर में integrated rural development programme I R D P launched in financial year उन्नीस सौ अठहत्तर and standard and standard throughout India by nineteen eighty. फिर 1979 में training for rural youth for self employment TRYSEM, TRYSEM की कब हुई शुरुआत किया गया? 1979 में। बहुत पूछा जाता था, बहुत पूछा जाता है ये। तो ये था हमारा।